How to fix Indus Bank Video Brunch App Not Responding and Black Screen Problem नमस्कार दोस्तों सुआगर अब सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा की कैसे आप जो है Indus Bank Video Brunch App के ये प्राब्लम जो है आप सॉल्फ कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको इस तरीके का कोई भी प्राब्लम कोई भी इश्यू आ रहा है तो आप दोस्तों इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा जो भी मैं आपको सॉलुशन बताने वाला हूँ उसको फोलो कीजिएगा तो आप भी दोस्तों उसी तरीके से सॉलुशन को फोलो करना होगा एंड देन दोस्तों आपका प्राब्लम फीक्स हो जाएगा ठीक है दोस्तों जब भी हम कोई एप यूज करते हैं तो उस एप के अंदर पे कभी कबार जो है बक्स आ जाते हैं या तो फिर दोस्तों उस एप के अंदर का जो डेटा होते हैं वो ख्रश हो जाते हैं या तो फिर एप डेटा करप्ट हो जाते हैं तो इस तरह के वहाँ बहुत सारे प्राब्लम्स यहाँ पर ओक्योर्ट हो जाते हैं ठीक है तो दोस्तो वीडियो को पूरा देख लिजे और दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले Make Sure चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकून को क्लिक करें अगर आप आप आनलाइन पेसा कमाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चली दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है आप मॉबाइल को स्पाइब करके देखिए क्योंकि कभी कबार कर रिस्टाट से आपका प्राव्लम पर बन्लब्लम हो जाते हैं अगर फ्राव्लम तो ठीक है अगर नहीं हो पाते हैं तो आपको प्ले स्टोर पे जाना है एंडेंट एप को सर्च करना है और इस एप को अपडेट कर दिना है ठीक है Hé make sure app को update करें अब update करने से दोस्तों आपका जो भी बग का issue भी होगा तो भी fix हो झागा ठीक है अगर आपका data में कोई भी problem में है ज़iden Hughes हो रहा है जैसी कि a total data corrupt हो जाते हैं जो सारे कुछ आप da 5-5 कर सकती ठीक है to make sure आप डेट करें उसके बार restart कर दीजिए mobile को end independent app को open कीजिए और सब कुछ allow कर दीजे permissions और use करके देखिए दोस्तों अगर आपका problem solve हो जाते है यह solution करने के बाद में तो ठीक है अगर आपका problem solve नहीं हो पा रहा है तो फिर दोस्तों आप follow कीजिए next solution को तो next solution करने के लिए दोस्तों आपको जाना है setting सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस प्रकर का interface मिलेगा और यहाँ पर आपको app and notification पर जाना है ठीक है दोस्तों यहाँ पर आपको app and notification manage app install app management app manager करके option मिलेगा तो यहाँ पर जाए और app को open कीजिए for stop कर storage and cache पर जाये clear storage करके ok कीजिए यह करने के बाद दोस्तों आपको every login करना होगा ठीक है अभी permission पर जाये उसके बाद सारे permissions allow कर दीजिए तो दोस्तों सारे permissions allow करने के बाद आप यहाँ पर बेक करें बेक करने के बाद आपका mobile data and wifi पर जाये mobile data access वगरा चेक कर लीजिए सब कु यहाँ पर चेक करने के बाद आपको बेक कर देना है बेक करने के बाद दोस्तों आप mobile को restart कीजिए और दुबारा से एक बार जाके एप को चेक कीजिए दोस्तों कई लोगों का जो problem रहते हैं वो इतना solution करने के बाद complete तरेके से fix भी हो जाते हैं तो अगर आपका fix हो जाता से दोस्तों definitely problem आपका fix होगा तो क्या करना होगा आपको जाना है play store में search कर देना है इंडस bank video branch एप को उसके बाद uninstall कीजिए ठीक है एप को डारेक लिए uninstall कर दीजिए और uninstall करने की बाद दोस्तों आप अपना mobile का software भी एक बर चेक कीजिए क्योंकि दोस्तों mobile software भी यहाप पे update होना बहुत ही जरूरी है तो software वगरा update कीजिए install कीजिए और उसके बाद आपको जाना है play store में play store में जाने के बाद दोस्तों एप आप reinstall कीजिए जैसी है आप एप को reinstall करोगे दोस्तों आपका problem भी वे पे fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से दोस्तों आप launch app का problem fix कर सकते हैं तो complete solution को आप भी follow कीजिए step by step जो है follow करते जाएए अपना solution को और उसके बाद दोस्तों एक नएक solution यहाँ पर काम आजाएगा और आपका problem भी fix हो जाएगा दोस्तों अमीद करते हैं आपको वीडियो पसंद होगा तंक्स कर दो सवीस कर दो कि छो sicई अचेव attractive जाएव जबते नाम के पक्स रूच झाना